ये लीजिए, एक बार फिर से बॉलीवुड के 500 करोड़ पानी में चले गए। लगता है बॉलीवुड की फ़िल्मों को किसी की बुरी नज़र लग गई है। जी हाँ, क्योंकि बॉलीवुड के बुरे दिन थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। लगातार एक के बाद एक बड़ी फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर बुरे तरीके से फ्लॉप हो रही है। ऐसे में लगता है कि अब एक और फ़िल्म का नंबर लगने वाला है। दरअसल प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में प्रभास, सैफ अली खान और कीर्ति सेनन स्टारर फ़िल्म Adipurush का टीजर रिलीज़ कर दिया गया है। और आपको बता दें कि टीजर के रिलीज़ होते ही फैंस सोशल मीडिया पर भड़क गए हैं। वहीं लोगों को ना ही प्रभास का लुक पसंद आया और ना ही फ़िल्म के वीएफएक्स। टीजर के आने के साथ ही सोशल मीडिया पर Adipurush को लेकर हैशटैग डिसअपॉइंटेड ट्रेंड होने लगा है। वहीं लोग इतना भड़क गए हैं कि उन्होंने इसका टीजर देखकर इसे बच्चों की सस्ती कार्टून फ़िल्म बता दिया है। और कुछ का कहना है कि इस टीजर को देखकर उनकी भावनाओं को ठेस पहुँची है। सोशल मीडिया पर लोग फ़िल्म के टीजर को काफ़ी ट्रोल कर रहे हैं। हालाँकि सोशल मीडिया पर एक और कीवर्ड ट्रेंड कर रहा है, वो है रावण। टीजर के अंदर रावण का लुक देखकर लोग बुरी तरीके से भड़क गए हैं। बता दें कि फ़िल्म Adipurush में सैफ अली खान ने रामायण के रावण का किरदार निभाया है और इसी किरदार को लेकर सोशल मीडिया पर सैफ अली खान को जमकर ट्रोल किया जा रहा है। हालाँकि बात करें Adipurush की तो ये कहानी पौराणिक कथा रामायण पर आधारित है। वहीं इस फ़िल्म के अंदर साउथ के जाने माने सुपरस्टार प्रभास भगवान श्री राम का किरदार निभाते हुए नज़र आएँगे और सैफ अली खान रावण की भूमिका में दिखाई देंगे और कीर्ति सेनन माता सीता के रूप में नज़र आएगी। और यही वजह है कि लोग टीजर के अंदर इनका कैरेक्टर देखकर बुरी तरीके से भड़क गए। टीजर को देखकर लोगों का कहना है कि रावण को शिव भक्त के रूप में देखा गया है, जबकि सैफ अली खान का लुक देखकर ऐसा लगता है कि वो मुगलों के कोई खूंखार शासक है। टीजर के अंदर जैसा नज़र आ रहा है कि उनका लुक बिल्कुल भी रावण के साथ मैच नहीं कर रहा है। वहीं फ़िल्म के टीजर के एक सीन में सैफ अली खान को एक विशालकाय राक्षस नुमा परिंदे पर सवार दिखाया गया है। इसे लेकर भी fans ने नाराज़गी जताई है। एक यूज़र ने सोशल मीडिया पर लिखा कि फ़िल्म को बनाने से पहले इसके बारे में जानकारी तो हासिल कर लेते। आगे उसने कहा कि रावण का वाहन पुष्पक था, ना कि कोई दैत्य, और रावण एक महान धार्मिक शख्सियत था, ना कि कोई राक्षस। वहीं कुछ लोगों ने Adipurush के वीएफएक्स को इतना घटिया बताया कि उन्होंने कहा कि आजकल के टीवी शोज़ भी इससे ज़्यादा अच्छे वीएफएक्स बनाते हैं। वहीं बच्चों की कार्टून एनिमेशन फ़िल्म भी इससे अच्छी होती है। 500 करोड़ जितनी बड़ी रकम लगाकर ऐसी घटिया फ़िल्में तो सिर्फ़ बॉलीवुड ही बना सकता है। इतनी घटिया और वाहियात फ़िल्में बनाकर फिर बॉलीवुड वाले कहते हैं कि हमारी फ़िल्में नहीं चलती है। ऊपर से उनका कहना है कि प्रभास का लुक राम का नहीं, बल्कि रावण का लग रहा है। वहीं कुछ लोग उन्नीस सौ अठासी में आए रामायण सीरियल से इसे जोड़कर देख रहे हैं। उनका कहना है कि उन्नीस सौ अठासी में रामानंद सागर ने जो रामायण बनाई थी, उसका मुकाबला आज भी कोई फ़िल्म और टेक्नोलॉजी नहीं कर सकती। खैर दोस्तों, अगर आप लोगों ने फ़िल्म का टीजर देखा है तो कॉमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको ये कैसा लगा।